सुन्दर्ता बढ़ाने में काफी असरदार सावित होगा दोस्तों आज के दौर में हर इंसान तनाव से रुज़र रहा है और इसी तनाव की बज़य से आपकी आखों के मीचे टाक सरकल आ जाते हैं जो आपके चेहरे की सुन्दर्ता को कम कर देते हैं तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे बहुत सी आसान तरीका जिसे आप 2 मिनिट में तैयार कर सकते हैं लेकिन दोस्तों इससे पहले अभी चक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप पहले सब्सक्राइब कर दीजी और साथी बेल आईकोन पर भी क्लिक कर दीजी जिसे आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहें तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस ट्रेंट को बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी इस कटोरी में हम सबसे पहले लेंगे एक बड़ी चम्मच शहद और दोस्तों हो सके तो शहद एकदम प्योर होना चाहिए और ना मिले तो बाजार से कोई सा भी ले लेना है शहद का काम दोस्तों आपके चहरे को मौशराइज करना होता है यदि आप इसे अपनी आँखों के नीचे लगाते हैं तो आपके चहरे के नीचे के जो डाग सरकल है उसे यह मौशराइज करता है इसके बाज दोस्तों हम लेंगे खीरे का रस दोस्तों यह खीरे का रस मैंने इसे पहले ही निकाल कर रख लिया था खीरा यानी ककड़ी का रस इसे आपको आदा चम्मच शहर में मिला लें आप इसे उतनी ही मात्रा में डालें जितनी मात्रा में मैंसे डाल रहे हैं बिल्कुर ऐसे ही अब हम लेंगे दोस्तों आलू का रस आलू के रस को आपको इसमें आदा चम्मच डाल देना है कितना हमने ठीरे का रस लिया था दोस्तों उतना ही आलू के रस को लेना है आदा चम्मच आलू का रस ले लिया है अब हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं इसको मिलाने के बाद दोस्तों आपको आपने आखों के नीचे इसे लगाना है और आप चाहें तो इसे पूरे फेस पर भी लगा सकते हैं लेकिन दोस्तों यदि आप इसे पूरे फेस पर लगाते हैं तो पहले अपने चेहरे को गुनगुने पानी और नीबू से धोलें और अधि आप नीबू का यूस नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे ऐसे ही गुनगुने पानी से धोलें और फिर इसे लगा लें और लगबक 10-15 मिट तक इसे लगाए रखें जब ये सूखने लगे तो इसे धोलें दोस्तों आपको लगातार 10-15 दिन तक ऐसा ये करना है और आप इसे पहले से बना कर ना रखें आप इसे फ्रैसी बनाएं तो ये आपको ज़्यादा इफेक्ट करेगा और लगबक 15 दिन में आपको एक्सपेक्टिब ज़्याद मिले लगेगा तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही हम फिर मिलेंगे जल्दी आपसे मैंनुसके के साथ तब तक के लिए नमस्कार